हेलो, जय हिंद। कैसे हैं आप सब लोग? इस सेशन में हम सॉल्व करेंगे मैथ्स का प्रैक्टिस सेट पंद्रह। इसका पहला क्वेश्चन है, चलिए इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताइए। मैंने आपको बताया था इसमें जब हम गुणा करते हैं तो हम क्या देखते हैं, यहाँ पे पॉइंट के बाद कितनी डिजिट हैं, एक और दो। तो यहाँ ऑप्शन में भी हम क्या देखेंगे, पॉइंट के बाद दो डिजिट्स होनी चाहिए, एक और दो। यहाँ पे तीन है, यहाँ पे तीन है और यहाँ पे एक भी नहीं है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। बाकी इसको अगर बेसिक से करना है तो इसको हम सॉल्व करेंगे zero point zero two into thirty, तीस दूना साठ, और यहाँ पे दशमलव के बाद कितने अंक हैं, एक और दो, पॉइंट के बाद कितने डिजिट है, टू। तो यहाँ पे भी पॉइंट से पॉइंट के बाद कितनी होंगी, टू डिजिट्स होंगी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन है, what is the percentage of fifteen minutes to an hour. पंद्रह मिनट जो है एक घंटे का कितना प्रतिशत है, ये पूछा गया है इसमें, ठीक है। क्वेश्चन को आप दो तीन बार पढ़ पढ़ा कीजिए, क्योंकि क्वेश्चन को समझने के बाद ही आप उसका आंसर दे सकते हैं। क्योंकि मुझे यहाँ पे सॉल्व भी करवाना होता है, इसलिए मैं एक ही बार पढ़ता हूँ या ज़्यादा से ज़्यादा दो बार पढ़ता हूँ, ठीक है। तो आपको दो तीन बार पढ़ना है, अच्छे से पढ़ना है और समझना है कि उसमें क्या पूछा गया है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पूछा गया है कि fifteen minutes to an hour, पंद्रह मिनट जो है एक घंटे का कितना प्रतिशत है। तो आपको पता होगा एक घंटे यानी वन आवर में कितने मिनट होते हैं, सिक्सटी मिनट, ठीक है। और यहाँ पे आपके पास आपको कितने मिनट दे रखे हैं, फिफ्टीन। इसका मतलब फिफ्टीन किसका, सिक्सटी का कितना परसेंट होगा, इंटू कर देंगे हंड्रेड से, एक से कटेगा एक जीरो, यहाँ पे तीन से कट गया पंद्रह पाँच बार, तीन से कट गया छः दो बार, और दो से कटेगा दस पाँच बार, यानी पच्चीस प्रतिशत। कितना होगा, पच्चीस प्रतिशत, ऑप्शन नंबर ए। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले एक फॉर्मूला आप रिवाइज कीजिए, ए माइनस बी का होल स्क्वायर बराबर होता है A square plus B square minus two A B. यहाँ पे अगर हम इसको ऐसे सॉल्व करेंगे नौ सौ निन्यानवे गुणा नौ सौ निन्यानवे, तो इसमें हमारा काफ़ी टाइम वेस्ट हो जाएगा, इसलिए हम ऐसे सॉल्व नहीं करेंगे, हम इसको लिखेंगे नौ सौ निन्यानवे बराबर हम लिख सकते हैं एक हज़ार माइनस एक। एक हज़ार में से अगर हम एक कम करेंगे तो हमारे पास कितना आएगा, नौ सौ निन्यानवे। तो हम नौ सौ निन्यानवे की जगह पे क्या लिखेंगे, एक हज़ार माइनस एक। तो यहाँ पे हम लिखेंगे एक हज़ार माइनस एक का स्क्वायर इसकी जगह में, ठीक है।
तो यहाँ पे ए आपका हो जाएगा एक हज़ार और बी आपका हो जाएगा एक। तो ए की जगह में हम लिखेंगे एक हज़ार एक हज़ार का स्क्वायर प्लस बी की जगह में लिखेंगे एक, यानी एक का square minus two into A की वैल्यू है एक हज़ार इंटू बी की वैल्यू है एक। तो यहाँ पे अगर हम इसका स्क्वायर करेंगे तो तीन ज़ीरो यहाँ पे डबल हो जाएँगे, ठीक है। तीन थे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, प्लस यहाँ पे एक का स्क्वायर मीन्स एक, माइनस यहाँ पे दो हज़ार, दो एकम दो दो हज़ार। अब इसको आगे अगर हम सॉल्व करेंगे तो ये आएगा एक, दो, तीन, चार, पाँच और एक। इन दोनों को ऐड करके इतना आएगा, माइनस आएगा दो हज़ार। अब इसमें से अगर हम दो हज़ार माइनस करेंगे तो एक में से ज़ीरो गया एक, ज़ीरो में से ज़ीरो गया ज़ीरो, ज़ीरो में से ज़ीरो गया ज़ीरो और दस में से दो गया आठ, यहाँ पे बचेगा नौ, यहाँ पे भी बचेगा नौ, तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगला क्वेश्चन है, what is the smallest four digit number divisible by four. ऐसी कौन सी संख्या है चार अंकों की जो चार से डिवाइड हो जाए, सबसे छोटी संख्या इनमें से, ठीक है। तो इनमें से जो सबसे छोटी संख्या है, हम ऑप्शन से इसको देखेंगे, सबसे छोटी संख्या क्या है, एक हज़ार। अगर हम एक हज़ार को चार से डिवाइड करते हैं तो चार दूना आठ, यहाँ पे दो, ज़ीरो, चार पंजे बीस, और यहाँ पे ज़ीरो, और यहाँ पे भी क्या आएगा, ज़ीरो। तो इसका मतलब सबसे छोटा नंबर क्या है, एक हज़ार। बाकी आपको एक चीज़ और याद रखनी है, चार चार का जो डिविजिबिलिटी रूल है वो क्या है, वो कहता है अगर कोई संख्या आपके पास है, कोई भी संख्या है, ठीक है, अगर उसके लास्ट के टू डिजिट्स, उसके लास्ट के दो अंक जो हैं चार से डिवाइड हो रहे हैं, तो वो संख्या पूरी की पूरी क्या होगी, चार से डिवाइड होगी। जैसे एक संख्या है two three four two eight, ठीक है, तो इसके हम क्या देखेंगे, लास्ट के दो अंक देखेंगे कि ये चार से डिवाइड हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। अगर ये चार से डिवाइड होते हैं, चार सत्ता अट्ठाईस, इसका मतलब ये पूरी की पूरी संख्या चार से डिवाइड हो जाएगी। तो यहाँ पे भी दो ज़ीरो जिस संख्या में आते हैं, जिस संख्या के लास्ट दो अंक ज़ीरो होते हैं वो हमेशा चार से डिवाइड होती है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इनका एच सी एफ आपको निकालना है। कई बार मैं आपको समझा चुका हूँ, अट्ठारह के पहले हम गुणनखंड करेंगे, दो नंबर अट्ठारह, फिर तीन तिया नौ, फिर तीन एकम तीन, उसके बाद पैंतालीस के गुणनखंड, तीन से कट, तीन से कटेगा तीन एकम तीन, तीन पंजे पंद्रह, फिर तीन से पाँच बार, फिर पाँच से एक बार, फिर उसके बाद बहत्तर के गुणनखंड, दो तिया छः, एक दो मीन्स बारह, दो छक्का बारह, दो एकम दो, एक छः मीन्स दो अट्ठा सोलह, फिर दो से नौ बार, फिर तीन से तीन बार, फिर तीन से एक बार। तो यहाँ पे लिखेंगे अट्ठारह बराबर दो गुणा तीन गुणा तीन और पैंतालीस बराबर लिखेंगे तीन गुणा तीन गुणा पाँच और बहत्तर बराबर लिखेंगे दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन। एच सी एफ में हम क्या करते हैं, जो फैक्टर जो है सभी संख्याओं का कॉमन हो, ऐसा फैक्टर जो सभी सभी संख्याओं में कॉमन हो, ठीक है। ये वाला एक तो ये तीन कॉमन है, दूसरा ये वाला तीन भी क्या है, कॉमन है। इसके अलावा जो है इसमें कोई भी संख्या ऐसी नहीं है जो तीनों में कॉमन हो। तो इसका एच सी एफ क्या होगा, एच सी एफ बराबर होगा तीन गुणा तीन यानी नौ, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, the angle turned by hour hand of a clock in half an hour is. ये कह रहा है कि आधे घंटे में घड़ी की सुई द्वारा कितने डिग्री का कोण बनाए बनाया जाएगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, आपके पास एक घड़ी है, ठीक है। यहाँ पे देखिए इसमें टोटल कितने घंटे होते हैं, बारह, एक, दो, यहाँ पे तीन, फिर चार, फिर पाँच, फिर यहाँ पे छः, फिर छः, फिर सात, फिर आठ, फिर नौ, दस और ग्यारह। तो यहाँ पे टोटल कितने घंटे होते हैं, बारह घंटे। और यहाँ से यहाँ तक अगर हम घूमते हैं, यहाँ से यहाँ तक, तो कितने डिग्री का कोण बनता है, तीन सौ साठ डिग्री का। ध्यान से इसको देखना, ये एकदम बेसिक से मैं आपको बता रहा हूँ। तो बारह घंटे, बारह घंटे में कितने कितने डिग्री घूमती है, तीन सौ साठ डिग्री। जो सुई, जो घड़ी की सुई है घंटे वाली, वो बारह घंटे में तीन सौ साठ डिग्री का कोण बनाती है। एक घंटे में कितने डिग्री का कोण बनाएगी, एक घंटे में बनाएगी तीन सौ साठ डिग्री बटे बारह, बारह से कटेगा कितनी बार, तीन, यानी तीस बार। तो एक घंटे में तीस डिग्री का कोण बनाएगी, ठीक है। और इसने कितने घंटे में पूछा है, आधे घंटे में, तो आधा घंटा मीन्स एक बटे दो, एक बटे दो घंटे में बनाएगी तीस गुणा एक बटे दो, दो से कटेगा पंद्रह बार, यानी पंद्रह डिग्री का कोण, ठीक है। तो एकदम बेसिक से मैंने आपको बताया है, उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगला क्वेश्चन है, the sum of the four angles of a quadrilateral is. एक चतुर्भुज आपके पास है और उसके कोणों का सम पूछा है कि कितना होता है, ठीक है। कोई आपके पास एक क्वाड्रिलेटर है ए बी सी डी और इसके एंगल्स का आपको सम पूछा है, तो ये आपको याद रखना है कितना होता है, तीन सौ साठ। Angle A plus angle B plus angle C plus angle D बराबर कितना होता है, थ्री सिक्सटी डिग्री, ठीक है। अगर त्रिभुज का पूछे तो त्रिभुज में कितना होता है, एक सौ अस्सी। त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है, एक सौ अस्सी डिग्री।
अगला क्वेश्चन है, ऑफ का मतलब होता है का और परसेंट का मतलब होता है बट्टे में सौ, तीस बट्टे सौ, का का मतलब होता है गुणा पैंतालीस सौ माइनस यहाँ पे पच्चीस, पच्चीस परसेंट का मतलब अपॉन में हंड्रेड इंटू का का मतलब इंटू टू एट्टी, ठीक है। एक जीरो से एक जीरो कट गया, पाँच से कटेगा पाँच बार, पाँच से कटेगा दो बार, दो से कटेगा चौदह बार, यहाँ पे एक जीरो से एक जीरो कट गया, एक जीरो से एक जीरो कट गया, यहाँ पे कितना आया तीन पंजे पंद्रह, तीन चौको बारह और एक तेरह और एक जीरो यहाँ पे पहले से ही है और बीच में है माइनस, यहाँ पे अगर गुणा करेंगे तो चौदह पंजे सत्तर, तो यहाँ पे आपके पास आएगा जीरो में से जीरो गया जीरो, पंद्रह में से सात गया आठ और यहाँ बचेगा बारह, तो बारह सौ अस्सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, काफ़ी इजी क्वेश्चन है और कई बार आ चुका है ऐसा क्वेश्चन, ठीक है। तो चलिए इसको सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। आपको टाइम दे रखा है टू ईयर, ठीक है। What will be the simple interest, simple interest आपको पूछा हुआ है, सिंपल इंटरेस्ट आपको फाइंड करना है और रेट आपको दे रखी है फाइव परसेंट और प्रिंसिपल आपको कितना दे रखा है थ्री थाउजेंड। तो इसको आप बिना पेन लगाए भी सॉल्व कर सकते हैं। हंड्रेड से इसके टू जीरो कट जाएंगे, यहाँ पे होगा तीन पंजे पंद्रह दूना तीस, यानी तीन सौ इसका सही आंसर होगा, ठीक है। बाकी इसको बेसिक से देखते हैं। एस आई बराबर क्या होता है, P into R into T upon hundred. P की वैल्यू कितनी है तीन हज़ार गुणा आर की वैल्यू कितनी है पाँच गुणा ईयर कितने हैं, सॉरी टाइम कितना है दो अपॉन हंड्रेड। टू जीरो से टू जीरो कट गए, पाँच दूना दस और दस गुणा तीस कितना होगा तीन सौ रुपये। अगला क्वेश्चन है, if fifteen baskets are made in forty five days then in how many days will one hundred ten baskets be made. यहाँ पे इसने बोला है कि अगर पंद्रह बास्केट्स जो हैं पैंतालीस दिन में बनती हैं तो एक सौ दस बास्केट्स कितने दिन में बनेंगी। तो इसको हम लिखेंगे पंद्रह बास्केट्स, बास्केट्स बनती हैं कितने दिन में, पैंतालीस डेज में, ठीक है। एक बास्केट कितने दिन में बनेगी, एक बास्केट बनेगी आपकी पैंतालीस अपॉन में आएगा, ये इसके साथ मल्टीप्लाई में था, यहाँ जाएगा डिवाइड में, पंद्रह से कटेगा ये तीन बार, पंद्रह तीन पैंतालीस यानी तीन डेज में, ठीक है। यहाँ पे एक बाल्टी का हमें पता चल गया कि एक बाल्टी, एक बास्केट कितने दिन में बनती है, तीन। तो हमारे पास कितनी बास्केट्स हैं, एक सौ दस, एक सौ बा-, एक सौ दस बास्केट्स हमें बनानी है। तो एक सौ दस बास्केट्स बनेंगी, एक सौ दस बास्केट बनेंगी, एक सौ दस गुणा एक बनती है तीन में, तो एक सौ दस गुणा तीन यानी तीन सौ तीस डेज में, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री।
अगला क्वेश्चन है, अभी अभी मैंने आपको बताया था ऑफ का मतलब होता है का, तो बारह परसेंट का मतलब अपॉन में हंड्रेड इंटू बारह हज़ार, दो जीरो से दो जीरो यहाँ पे कट गए। बारह हज़ार के बट्टे में क्या होता है हमेशा, कोई भी संख्या अगर ए है तो इसके बट्टे में हमेशा क्या होता है एक, अगर कोई संख्या बीस है तो इसके अपॉन में क्या होता है एक, तो यहाँ पे बारह सौ के बट अपॉन में क्या होगा वन, टू जीरो से टू जीरो कट गए और बारह गुणा बारह कितना होगा एक सौ चौवालीस। स्क्वायर्स मैंने आपको याद करने के लिए कहा था कि एक से तीस तक आपको कम से कम स्क्वायर्स आने चाहिए। अगला है, in a school parade the ratio of number of boys and girls nine is to seven and the total number of boys and girls is two fifty six, find the number of girls. आपको यहाँ पे दिया हुआ है बॉयज़ एंड गर्ल्स का रेशियो कितना है नाइन इज टू सेवन और इनकी इनका जो टोटल नंबर है वो कितना है दो सौ छप्पन। अगर मैं इसके रेशियो का टोटल करता हूँ तो रेशियो का टोटल कितना आएगा सिक्सटीन, और वास्तव में टोटल कितना है दो सौ छप्पन। इसका मतलब सिक्सटीन की वैल्यू कितनी है दो सौ छप्पन, एक की वैल्यू कितनी होगी दो सौ छप्पन बटे सोलह, सोलह से कटेगा सोलह कम सोलह, सात सोलह नौ छः सोलह छक्का छियानबे, तो एक की वैल्यू कितनी आ गई सोलह। अब इसने किसका पूछा है, इसने पूछा है find the number of girls. आपको क्वेश्चन को बार बार रीड करना है और उसको समझना है, ठीक है, और ये तभी होगा जब आप प्रैक्टिस करते रहेंगे। तो अब इसने पूछा है गर्ल्स की वैल्यू यहाँ पे पूछी है, गर्ल्स कितनी है सेवन, तो सेवन की वैल्यू यहाँ से पूछी है, तो सोलह गुणा सात कितना होगा एक सौ बारह, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, a 150 metre long train crosses a telegraph pole in 12 seconds, what is the speed of the train. यहाँ पे आपको दिया है कि एक ट्रेन की लंबाई कितनी है 150 मीटर, और वो ट्रेन किसी टेलीग्राफ के पोल को 12 सेकंड में पार करती है। तो जब भी कोई ट्रेन किसी पोल को या किसी आदमी को किसी आदमी को पार करती है तो वह अपनी ही लंबाई के बराबर की दूरी तय करती है। तो डिस्टेंस तो क्या होगी 150 मीटर, टाइम क्या है उसको, टाइम कितना लगा 12 सेकेंड, तो स्पीड क्या हो जाएगी डिस्टेंस अपॉन टाइम, यानी डिस्टेंस कितनी है 150 मीटर अपॉन टाइम कितना है 12 सेकेंड, ठीक है। तो ये है, ये आया है आपका मीटर पर सेकेंड में। अगर हम मीटर पर सेकेंड से किलोमीटर पर आवर में जाते हैं तो इसको हम गुणा करते हैं अट्ठारह बटे पाँच से, तो इसको हम गुणा करेंगे अट्ठारह बटे पाँच से, पाँच से ये कटेगा पाँच तिया पंद्रह, तीस बार, छः से ये कटेगा दो बार, छः से ये कटेगा तीन बार, और यहाँ से देखिए दो से कटेगा ये तीस, पंद्रह बार, तो पंद्रह गुणा तीन, पंद्रह गुणा तीन, अभी आ गया आपका किलोमीटर पर आवर में, पंद्रह तिया पैंतालीस किलोमीटर पर आवर। अगला क्वेश्चन है, The successive discounts on an article of 700 are 20% and 10%. Find the selling price of the article. सबसे पहले मैं आपको इसका बेसिक बताता हूँ, बेसिक से इसको हम कैसे कर सकते हैं। तो सेलिंग प्राइस बराबर होता है M P, M P into hundred minus discount, पहला वाला discount upon hundred into hundred minus दूसरा वाला डिस्काउंट अपॉन हंड्रेड। अगर यहाँ पे तीसरा डिस्काउंट भी होगा तो उसको भी हम साथ में ले लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एम पी कितना है, seven hundred into hundred minus पहला डिस्काउंट कितना है, बीस रुपये का, बीस परसेंट का अपॉन में हंड्रेड इंटू दूसरा डिस्काउंट कितना है, माइनस दस अपॉन में आएगा हंड्रेड। तो सेवन हंड्रेड के अपॉन में क्या होता है, इसके अपॉन में हमेशा क्या होगा, एक इंटू यहाँ पे कितना बचेगा, एट्टी बाई हंड्रेड इंटू यहाँ पे बचेगा नाइन्टी बाई हंड्रेड। एक जीरो से एक जीरो यहाँ पे कट गया, एक जीरो से एक जीरो यहाँ पे कट गया और दो जीरो से दो जीरो यहाँ पे कट गए। तो कितना बचा आपके पास, आठ नमा आठ नमा बहत्तर, बहत्तर गुणा सात यानी सात दूना चौदह और सात सत्ता उनपचास और एक पचास। तो सेलिंग प्राइस कितनी हो जाएगी, पाँच सौ चार रुपये। ये था एकदम बेसिक तरीका। अब मैं आपको बताता हूँ इसको हम जल्दी से सॉल्व कैसे कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे होता है एमपी और यहाँ पे होता है एसपी, ठीक है। मान लीजिए पहले प्राइस क्या थी, सौ रुपये, और इसको कितने का डिस्काउंट दिया, बीस परसेंट का। ये पहला डिस्काउंट है, ठीक है। बीस परसेंट का डिस्काउंट दिया तो एसपी कितना होगा, अस्सी। और दूसरी बार भी हम हमारे पास प्राइस क्या थी, सौ रुपये, और इस बार हमने डिस्काउंट कितना दिया, दस परसेंट का, तो यहाँ पे प्राइस होगा नब्बे रुपये। तो यहाँ पे इनको हम रेशियो में लिखते हैं, तो एक जीरो से एक जीरो यहाँ पे कट गया, एक जीरो से एक जीरो यहाँ पे कट गया। अब यहाँ पे देखिए ये कितना हो गया, दस दसन की, इनको हम कर देंगे गुणा दस दसन की सौ, एम पी आ गया सौ और एस पी कितना आ गया, आठ नमा बहत्तर। अब यहाँ पे ध्यान से देखिए सौ की वैल्यू कितनी है, एम पी कितना दे रखा है, सात सौ रुपये, एम पी है आपके पास सात सौ रुपये, यानी सौ बराबर है सात सौ रुपये, एक बराबर क्या होगा, सात सौ बटे सौ, यानी इससे ये कट गया, एक बराबर आ गया सात, और हमें किसका मान चाहिए, एस पी का मान चाहिए, तो बहत्तर बराबर क्या होगा, बहत्तर गुणा सात यानी सात दूना चौदह, सात सत्ता उनपचास और एक पचास, सात सत्ता उनपचास और एक पचास, पाँच सौ चार, ऑप्शन नंबर ए। एक दो तरीके इसके और हैं, ये तरीके मैं आपको तब बताऊंगा जब मैं आपको टॉपिक वाइज चैप्टर्स करवाऊंगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, the population of a state is twenty thousand, it increases by twenty percent in the first year and, and thirty percent in the second year, what will be the population of that state after two years. तो यहाँ पे क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, इससे पहले क्या हो रहा था, डिक्रीज हो रहा था। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा करंट जो पॉपुलेशन है उसकी, यहाँ पे है करंट पॉपुलेशन और यहाँ पे मैं लिखूँगा after two year, after two year, ठीक है। पहले पॉपुलेशन इतनी थी और उसमें जो इंक्रीज इंक्रीज हुआ वो क्या हुआ, बीस परसेंट और तीन पर, तीस परसेंट का हुआ, ठीक है। तो पहले यहाँ पे मैं मानता हूँ पहले वर्ष के लिए सौ थी, कितने का इंक्रीज हुआ, बीस का, तो यहाँ पे कितनी हो गई, एक सौ बीस। दूसरे ईयर में भी क्या थी, सौ थी, उसमें भी कितने का इंक्रीज हुआ, इसमें इंक्रीज हुआ तीस का, अब कितनी हो गई, एक सौ तीस। इनका हम रेशियो निकाल रहे हैं तो यहाँ पे जीरो से जीरो कट जाएगा, यहाँ पे भी जीरो से जीरो कट जाएगा। अब इनको क्या करेंगे, मल्टीप्लाई हम कर देंगे, तो दस दसन की यहाँ पे आएगा सौ और बारह तिया छत्तीस, बारह कम बारह और तीन पंद्रह, एक सौ छप्पन। तो ये है आपकी करंट वाली पॉपुलेशन। करंट में कितनी है, बीस हज़ार। इसका मतलब सौ की वैल्यू क्या है, बीस हज़ार। एक की वैल्यू क्या होगी, बीस हज़ार बटे सौ, दो जीरो से दो जीरो कट गई तो एक की वैल्यू कितनी आ गई, दो सौ। तो हमारे पास किसकी वैल्यू निकालनी है, आफ्टर टू ईयर, दो साल बाद की जो पॉपुलेशन है वो हमें निकालनी है। तो वो क्या होगी, दो साल बाद कितनी है, एक सौ छप्पन। तो एक सौ छप्पन से हम इसको क्या करेंगे, दो सौ गुणा एक सौ छप्पन यानी दो जीरो जीरो दो छक्का बारह, दो पंजे दस और ग्यारह, दो एकम दो और एक तीन, इकतीस हज़ार दो सौ इसका राइट आंसर होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। तो उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए साइनिंग आउट।